नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। madhubani के आरटीआई एक्टिविस्ट और पत्रकार अविनाश झा के हत्यारे अभी तक फरार हैं। असली हत्यारे की बात कर रहा हूं जो मास्टरमाइंड है, क्योंकि पांच लोगों की जो गिरफ्तारी हुई है वो गिरफ्तारी तो हुई है, लेकिन असली खेल किसका है, सवाल आज इसी का करेंगे। और साथ ही ये भी बताएंगे कि क्या अविनाश कुछ बड़ा खुलासा करने वाले थे, क्या इसी वजह से उनकी हत्या हुई, क्योंकि आखिरी वीडियो में वो एक खुलासे का जिक्र कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में, आने वाले हफ्ते में वो करने वाले हैं। और ये कुमार कौन है ये बताएंगे आपको, लेकिन पहले जान लीजिए खुलासे के बारे में अविनाश ने क्या कहा था।
मैं अगले सप्ताह और भी बहुत सारे को पोल खोलूंगा और अभी तो थोड़ा गुप्त रूप में बात किया हूं। कुमार जी अस्थिर रहिएगा।
तो ये कुमार कौन है जिसका जिक्र अविनाश ने आखिरी वीडियो में किया ये बताएंगे, लेकिन साथ ही आपको ये भी बता दें कि उनके फेसबुक पोस्ट पर लिखा था the game will restart on date 15 November 2021, यानी 15 नवंबर की डेट उन्होंने फिक्स कर दी थी कि कुछ बड़ा करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले ही उनकी हत्या कर दी जाती है। तो क्या इस हत्याकांड से कुमार का कोई कनेक्शन है, ये अहम सवाल है और पुलिस को ये जांच करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी चीज़, वो लाइफ केयर सेंटर के बारे में जो ये खुलासा कर रहे हैं वो पहले सुन लीजिए आप।
इस प्रेस विज्ञप्ति में उन्होंने लिखा है कि लाइफ केयर सेंटर में डॉक्टर संतोष कुमार नाम का कोई डॉक्टर नहीं है, जो कि यहाँ पर आपको बगल में दिख जाएगा डॉक्टर राम आशीष प्रसाद, हमारे प्रबंधक राजेश रंजन और ये डॉक्टर प्रताप नारायण झा और पीएन झा है बैठे हुए। इसमें लिखा हुआ साफ तौर पे, जहां पे ये हम इनको नीरज जी को बोलेंगे कि ये दिखाएं, जहां पे कर्सर लिखा हुआ है, इस हॉस्पिटल में कोई भी संतोष कुमार नाम का अभियुक्त डॉक्टर नहीं है। अच्छी बात है वो नहीं है, तो फिर हमें ये बताइए कि ये जो है डॉक्टर एस कुमार कहाँ से पैदा लिया भाई?
तो ये कुमार कोई और नहीं बल्कि एस कुमार, संतोष कुमार, जो लाइफ केयर सेंटर चला रहे थे, अपने आप को डॉक्टर बता रहे थे और उसी को एक्सपोज अविनाश ने किया और ये बताया कि किस तरह से फर्जीवाड़ा चल रहा है। आप भी सुनिए कि किस तरह से यह फर्जीवाड़ा चल रहा था बेनीपट्टी में।
सोच लीजिएगा, जो आप प्राइवेट लिमिटेड का बोर्ड बड़ा लगा करके घूमते रहते हैं, बड़ा बोलते हैं हम फलना जगह पोस्टेड हैं, आठवीं पास बीबी को बैठाते हैं ना, तो सोचिएगा अस्थिर रहिए। आठवीं पास बीबी है, एबीसीडी नहीं जानती है, आप पे भी बेनीपट्टी है भैया, कभी उठा के पटक देगा आपको।
तो कुमार को एक्सपोज किया उन्होंने और ये उनका जब वीडियो चल रहा था उस समय भी ये कमेंट आया डॉक्टर संतोष कुमार नाम से। ये देखिए इसमें लिख रहा लिखा है अबे करके उन्होंने ये कहा, और मरीज हॉस्पिटल में नहीं तो क्या मंदिर में मरेगा। ये डॉक्टर संतोष कुमार के नाम से उस पर कमेंट आया था। और एक और कमेंट आया था डॉक्टर संतोष कुमार की तरफ से कि लगता है आपको कमीशन चाहिए। तो ये तमाम चीज़ें सामने आ रही हैं। ऐसे में सवाल ये है कि क्या डॉक्टर संतोष कुमार नाम के इस शख्स से भी पूछताछ होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? क्या पुलिस ने अब तक इससे पूछताछ की है या नहीं की है? क्योंकि इसका नाम साफ साफ इसमें इस वीडियो में दिख रहा है। और अब तक जो छः गिरफ्तारी हुई है वो तो सिर्फ वो है, वो लोग हैं जिन्होंने किडनैपिंग की, और हत्या करके शव को ठिकाने लगाया। लेकिन असली मास्टरमाइंड कौन है, किसके इशारे पर हुआ, ये अब तक खुलासा नहीं हुआ है। अब तक जो गिरफ्तारी हुई है उसमें पूर्ण कला देवी एक नर्स है, उसके बाद रोशन कुमार साहब, बिंदु पंडित, दीपक पंडित, पवन पंडित, मनीष कुमार गिरफ्तार हुए हैं, जबकि बाकी जो इसका मास्टरमाइंड है वो अब तक उसके बारे में कोई जानकारी सामने नहीं आई है। 9 नवंबर की रात को अविनाश को लापता होने से पहले पूर्ण कला देवी ने ही उसे अंतिम बार बुलाया था फ़ोन करके। और गिरफ्तार महिला ने पुलिस को बताया कि रात करीब सवा दस बजे अविनाश झा अनुराग हेल्थ केयर आए थे और वहीं उनसे उनकी मुलाकात हुई थी। तो सवाल अनुराग हेल्थ सेंटर पर भी है कि आखिर अनुराग हेल्थ सेंटर को बंद करने में आखिर इतना वक्त क्यों लिया गया, और ये हत्या के फ़ौरन बाद फिर दो इशू, जो दो हेल्थ सेंटर को, फर्जी हेल्थ सेंटर को बंद करने का ऑर्डर जारी हुआ, वो आखिर इतनी देरी क्यों हुई? तो क्या ये सवाल उठ रहा है कि क्या सत्ताधारी का संरक्षण प्राप्त है आरोपियों को? और सवाल यही है कि क्या अविनाश की लड़ाई अधूरी रह जाएगी? क्या उनका चरित्र हनन जो किया गया है कि वो पत्रकार नहीं है? आप इनके फेसबुक प्रोफाइल से आपको पता चलेगा कि कितने क्रांतिकारी ये पत्रकारिता कर रहे थे। और इन्होंने फेसबुक पर लिखा था 18 अक्टूबर को कि लड़ो, साहस करो, हिम्मत मत हारो, किसी के बातों में ना आओ, जिंदगी मिली है मिट्टी में मिलना ही है, आज न कल इतिहास बना दो, दलालों को धूल चटा दो, क्योंकि गुणगान लड़ने वालों का होता है, चाटुकार जयचंदों का नहीं। हार होगी या जीत होगी, लड़ूंगा तब तक, जिंदा हूं जब तक।
इससे पहले भी मुझे 12 जुलाई 2019 को गोली मारने की धमकी दी गई थी और मैं इसके लिए लड़ता रहा, लड़ता रहूंगा। जब तक जीता हूं तब तक इन लोगों को जीने नहीं दूंगा यहाँ पे।
तो अविनाश झा ने लड़ाई लड़ी है और शहादत दी है। अब इस लड़ाई को हमें और आपको आगे लेकर चलना है, क्योंकि फर्जी नर्सिंग क्लिनिक का मामला सिर्फ बेनीपट्टी का नहीं, सिर्फ madhubani का नहीं, पूरे बिहार का है। और ये आवाज़ आगे बुलंद रहनी चाहिए, मशाल आगे जलती रहनी चाहिए, क्योंकि जो लड़ाई बहादुरी से अविनाश झा ने लड़ी है वो वाकई काबिल तारीफ़ है। जिस तरीके से उन्होंने मेडिकल माफिया को चुनौती दी और लड़ाई लड़ी, आ, उन्हें बेशक उन्हें शहादत मिली है, लेकिन अब असली इंसाफ तभी मिलेगा जब इसके इनके गुनहगारों को सलाखों के पीछे धकेला जाएगा और बिहार के तमाम फर्जी नर्सिंग होम्स बंद होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे, आप देखते हैं Darbhanga Rocks और हमारे सहयोगी bihar on spot भी। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।